नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल HealthCounselling में। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे amydio fort syrup के बारे में। तो अगर आपको भी आपके डॉक्टर ने ये सिरप प्रिस्क्राइब की है तो आज की वीडियो में हमें जानेंगे कि इसे किस लिए प्रिस्क्राइब किया जाता है, ये किन किन प्रॉब्लम्स में दी जाती है, कौन कौन इसे ले सकता है और इसका क्या एक्शन है। सबसे पहले तो मैं आपको इसका एक्शन बताना चाहती हूँ कि ये एक एंटी डायरियल ड्रग है। तो अगर आपको क्रॉनिक डायरिया है, काफ़ी लंबे टाइम से आपको डायरिया डायसेंट्री की प्रॉब्लम है, या फिर आईबीएस है या कोलाइटिस है, तो ऐसी कंडीशन में जो डॉक्टर्स हैं इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। आइए जान लेते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन सी हर्ब्स हैं। तो इसमें है कुटज, बेल, इंद्रजव, विडंग, जो कि हमारे अक्यूट और क्रॉनिक डायरिया को ठीक करता है। अगर आपको काफ़ी लंबे टाइम से दस्त की दिक्कत है या फिर अभी-अभी हुई है तो आप इसको ले सकते हैं। पीपली है इसमें, दाड़िम है जो कि डाइसेंट्री जैसी प्रॉब्लम को ठीक करता है, यानी कि ब्लडी डायरिया अगर किसी को हो रहा हो, खून आ रहा हो दस्त में, तो वो भी इसे ले सकते हैं। इसके साथ में काला नमक है, अजवाइन है, मोचरस है, it help to prevent dehydration और इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस है तो उसको भी ये ठीक करता है। इसके साथ इसमें मौजूद है अतेस, मरोड़फली और इलायची। मरोड़फली पेट में होने वाले अब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट से राहत दिलाती है, रिलीफ इन अब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट जो कि डायरिया और डायसेंट्री के दौरान होता है तो उससे ये रिलीफ दिलाती है। साथ ही इसमें है सौंफ, अजवाइन और तगर। तो जितनी भी जड़ी बूटियां हैं सभी नेचुरल हैं, हर्बल हैं। बात करें इसके प्राइस की तो 96 रुपीज़ की ये 100 एम एल की बॉटल आपको मिलेगी। बात कर लेते हैं डोजेस की, तो अडल्ट में इसे लेंगे 2 से 3 चम्मच दिन में 3 बार। छोटा बच्चा है 3 से 6 साल का तो आधा चम्मच हम बच्चे को देंगे दिन में 2 बार, और 7 से 12 साल के बच्चे को 1 से 2 चम्मच दिन में 3 बार। उसके बाद हम बात करेंगे इसके इंडिकेशंस की। तो इंडिकेशन में इसमें दिया गया है कि डायरिया है, डायसेंट्री है, अमीबियासिस है, कोलाइटिस, आईबीएस जैसी दिक्कत में आप इसको ले सकते हैं। और साथ ही ग्राइप्स एंड कॉलिक में भी इसे दिया जाता है, जो कि बेबीज़ में प्रॉब्लम हो जाती है स्टमक ट्रबल की, उनको डायरिया हो जाता है, चाहे वो मिल्क एलर्जी से हो या किसी और से, तो उसमें भी इसे दिया जाता है। और जो अमीबियासिस होता है ये एक डिजीज़ है caused by infection with parasite amoeba. और कोलाइटिस एक ऐसी बीमारी है जिसमें कि हमारी बड़ी आंत में सूजन आ जाती है, तो ये सारी दिक्कतों में इस सिरप को दिया जाता है। कंपोजिशन में आप देख सकते हैं जितनी भी इसमें, अ, ये इंग्रेडिएंट है सारे के सारे नेचुरल हैं, हर्बल हैं। तो अगर आप इसके डोज और क्वांटिटी को ध्यान में रखते हुए इस दवाई को लेते हैं तो आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होने वाला है। बाकी मेरा इसका पर्सनल एक्सपीरियंस भी है, मैंने आईबीएस की प्रॉब्लम में इसको लिया था, डॉक्टर ने मुझे दिया था, तो काफ़ी अच्छे इसके रिजल्ट्स मुझे देखने को मिले और मेरी प्रॉब्लम भी ठीक हो गई। और अगर आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आई है तो please like, share, subscribe and comment. And thanks for watching. हम जल्दी ही मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।